गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग सभी स्वस्थ होंगे और परिवार के साथ मज़े में होंगे। तो चलिए, दिवाली की साफ़ सफाई हो रही है, तो वीडियो का कुछ पार्ट मैंने अपलोड कर दिया है और ये दूसरा पार्ट है जिसको मैं अपलोड कर रही हूँ।
और ये देखिए कृष्णा कृष्णा चेहरा दिखाओ। और ये देखिए एक मेढक भी आ गया है किचन में।
तो ये कृष्णा को मैंने बुलाया है किचन साफ़ करने के लिए, साथ में मेरी बड़ी बेटी, मैं, छोटी वाली बेटी और मेरे हस्बैंड सभी लगे हुए हैं। तो ज़ोर शोर से तैयारी चल रही है पूरी साफ़ सफाई की। और ये देखिए किचन का पूरा सामान ही निकाल कर पूरे डाइनिंग हॉल में रख दिया गया है, जहाँ मैं ट्यूशन पढ़ाती हूँ, मेरे हस्बैंड ट्यूशन पढ़ाते हैं वहीं पे। और इस तरीके से कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि क्या-क्या करना है। जो भी सामान दिख रहा है सारा निकाल के रखते जा रहे हैं। जो छाँटना होगा छाँटेंगे, जो देना होगा कबाड़ी वाले को वो भी दे देंगे, और कुछ मैं कृष्णा को भी दे देती हूँ साफ़ करने के बाद, जो मतलब अच्छा यूज करने वाला रहता है उसको दे देती हूँ। तो इस तरीके से अब साफ़ सफाई में चलिए मैं शुरू कर देती हूँ मैं अपना पूरा कंटेनर्स को क्लीन करना। तो इस तरीके से मैं सारे कंटेनर्स को साफ़ कर लूँगी, क्योंकि अभी कुछ भी दिमाग में कुछ भी नहीं समझ आ रहा है। मैंने पहले ही आप लोग को बताया कि मुझे छुट्टी नहीं मिलती है स्कूल से, बस धनतेरस पढ़ा के ही छुट्टी मिली है। तो जो मेरे पास टाइम है वो आज का ही है। और वीडियो ना बहुत लंबी हो जाती है तो अपलोड करने में दिक्कत होता है, स्टोरेज नहीं रहता उतना और नेट भी नहीं रहता। तो देख रही हूँ, कोशिश कर रही हूँ कि हो जाए। तो इस तरीके से कुछ कंटेनर्स को मैं क्लीन कर ले रही हूँ कपड़े से, क्योंकि कंटेनर साफ़ होते रहते हैं कभी-कभी, हमेशा मतलब तो नहीं, लेकिन कभी-कभी होते रहते हैं। तो कुछ कंटेनर साफ़ रहते हैं, कुछ गंदे रहते हैं, तो उसको देख लिया जाएगा बाद में। और अभी जो थोड़ा बहुत साफ़ है उसको ऊपर, अ, कपड़े से, अ, अच्छे से उसको साफ़ कर लेना है और साफ़ करके उसको सारे को एक जगह रख दूँगी। तो मैं ये जो पलंग है ना मेरा छोटा वाला, मैं इसी पे सारा रख लूँगी। और ये टब देखिए, बड़ा सा टब है, इसमें पूरे कंटेनर्स को क्लीन करके मैं रखती जा रही हूँ। इस तरीके से पूरा अच्छा लगेगा, मतलब धीरे-धीरे साफ़ करते रहने से दिमाग में आएगा भी कि क्या मुझको रखना है और क्या नहीं रखना है, क्योंकि अभी तो बिल्कुल ही नहीं समझ आ रहा है। देख सकते हैं स्थिति कैसी है मेरी, स्थिति बहुत ख़राब है। <laughs> आप लोग भी आ जाइए मेरी मदद करने के लिए। देखिए किस तरीके से मैं कभी दी वो बोल रही है बेटी मेरी कि कभी पहले ये कर लो, तो कृष्णा बोल रहा है पहले मैम ये कर लीजिए। इस तरीके से जो मुझे मैं बात भी कर रही हूँ और काम भी अपना करते चली जा रही हूँ। तो इस तरीके से बड़े वाले टब में मैं कंटेनर्स को पूरा साफ़ करके रख लूँगी और जब साफ़ हो जाएगा ना तो सारे को एक जगह लगा लूँगी।
और अब कुछ कंटेनर साफ़ हो गए हैं तो ज़रा सा बेड को अच्छे से हाथ से झाड़ लेना है, क्योंकि अभी कुछ नहीं सोचना है। सारे कंटेनर्स को यहीं पर मुझे रखना है, क्योंकि मेरा दिमाग बिल्कुल ही नहीं काम कर रहा है। सर्दी भी उतना ही है, फीवर भी है और कई दिनों से है, दवाई ले रही हूँ लेकिन फिर भी नहीं ठीक हो रहा है, पता नहीं क्यों। और क्योंकि लगता है ना हरासमेंट भी बहुत हो जा रहा है। बीच में मुझे जाना पड़ा था मोतिहारी, भारत विकास परिषद का कुछ फंक्शन था बच्चों का, तो उसमें मुझे जाना था क्योंकि मैं अपने स्कूल में डिसिप्लिन इंचार्ज भी हूँ, तो बच्चे को लेकर जाना था, तो उसमें चली गई। तो थोड़ा सा पानी भी चेंजिंग हो गया होगा, हो सकता है इस वजह से भी। और घर में भी लगातार काम रहता ही है, फ्री नहीं रह पाती, इसलिए मुझे बहुत दिक्कत होती है। तो मैंने क्या किया है, दोनों तरफ अलग-अलग कंटेनर्स को निकाल दिया है, क्योंकि किचन का में आप कितना भी सोचिएगा ना कि एक ही तरह का मेरा कंटेनर है, तो कहीं ना कहीं आप देखिएगा कि सारे कंटेनर्स फिर बाद में मिल ही जाते हैं। तो देखती हूँ कि फिर क्या कर सकती हूँ। और क्योंकि मीट केस को भी मुझे साफ़ करना है, तो अभी चलिए दिखा रही हूँ कि किस तरीके से मैं पहले पहले तो थोड़ा स्टेबल होना है, बहुत अच्छे से दिमाग को स्थिर करना है, और लगातार बात भी कर रही हूँ, काम भी कर रही हूँ, और दोनों दोनों तरह के कंटेनर्स को अलग कर दूँगी तो मुझे रखने में सुविधा होगी। और इधर किचन में भी साफ़ सफाई चल रही है, सौम्या और कृष्णा उधर कर रहे हैं किचन में साफ़ सफाई, और इधर मैं लगातार उन लोग को इंस्ट्रक्शन दे रही हूँ कि कैसे क्या करना है। और इधर देखिए बड़े-बड़े कंटेनर्स है, इसको मैं कपड़े से केवल पोंछ दे रही हूँ। अभी कुछ भी बहुत ज़्यादा डीप क्लीन नहीं हो सकता मुझसे, और जो भी हो रहा है बेटी ही कर रही है लगातार। वो जब से आई है बाहर से तब से लगातार वही झाड़ पोछ इधर उधर साफ़ सफाई सब उसी का चलते रहता है, और हस्बैंड हेल्प कर, कर देते हैं और मुझसे नहीं हो पाता। लगभग सारा कुछ वही लगभग उसने इस बार दिवाली में किया है। और जो बच गया था वो यही रसोई घर का काम था। और इस तरीके से देखिए मसाला वाला जो रैक है उस, उसको मैंने रखा है बिस्तर पे, और इधर कंटेनर्स है, और सभी को मैं सेपरेट इसलिए कर रही हूँ ना कि रखने के समय में मुझे बहुत सुविधा होगी। तो ये भी वीडियो पूरा आपको नहीं मिलेगा, जितना मैं कर रही हूँ काम उतना ही मिलेगा, क्योंकि फिर लगता है मैं बहुत थक जाऊँगी।
और मुझे लग ही रहा है अभी से क्योंकि खांसी बहुत हो रहा है। फिर भी मेरी कोशिश है कि मैं किस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करती हूँ, आप लोगों को दिखाऊँ, क्योंकि एक दूसरे से सीखने का मौका मिलता है तो मेरे लिए यही बहुत स्पेसियस रहता है। तो डाइनिंग हॉल तो यहीं पर मैं काम करती हूँ और इधर ये एक रैक है। ये रैक जो था ना मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर करके मंगवाया था, पटेल राज नाम था शायद इसका। इसका भी लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग देख लीजिएगा। तो ये है, मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा ये स्ट्रॉन्ग है, लेकिन जितना भी है मेरे लिए काम के लायक का है, मेरे लिए बहुत अच्छा है। तो इस तरीके से मैं रैक को साफ़ कर ले रही हूँ और इस पर फिर मैं पेपर को बिछा दूँगी, सेलो टेप लगा दूँगी और फिर इसके बाद इसी पर कुछ कंटेनर्स आ जाते हैं। जैसे कुछ कुछ कंटेनर्स होता है ना, जो किचन के वो वाले रैक पे नहीं रख पाती तो मैं उसको इसी पे रख देती हूँ, तो बहुत सुविधा होती है। इस तरीके से मैं साफ़ कर ले रही हूँ और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके दिमाग स्थिर करके काम चलता जा रहा है। और कई बार मुझे उठकर देखना भी पड़ता है, क्योंकि बीच बीच में सौम्या भी कुछ बोलती है, मम्मी स्कॉच ब्राइट दो, तो विम बार दो, <laughs> ब्रश दो, कुछ कुछ चलते रहता है। उधर कृष्णा भी कुछ कुछ मांगते रहता है। तो इस तरीके से उधर भी किचन में वो लोग भी कर रहे हैं, इधर डाइनिंग हॉल में मैं कर रही हूँ और हस्बैंड अभी मेरे पूजा कर रहे हैं, क्योंकि मैं पूजा नहीं कर पाऊँगी, इधर ही पूरा व्यस्त हूँ, तो एक आदमी उधर कर लेगा। और सुबह मैंने बना लिया था पूरी और भुजिया, जो कि मेरे अभी जो वीडियो मैंने अपलोड किया है थोड़ी देर पहले, तो उसमें आप देख सकते हैं। तो इसलिए मैंने कहा कि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और समझ में नहीं आता कि कैसे क्या करूँ, और थकान के वजह से <laughs> कुछ कुछ अलग भी बोल देती हूँ, तो उसके लिए सॉरी। कहीं कहीं आगे पीछे हो जाता है बोलने में, तो उसके लिए सॉरी। और इस तरीके से मैं पेपर ही फोल्ड करके बिछा दे रही हूँ, देख सकते हैं आप। और ये ना किचन में रखने से इतना अच्छा लगता है, इतना बढ़िया लगता है, और इससे बर्तन ना फटाफट निकालने में बहुत सुविधा होती है। तो इस तरीके से ये सारा कर दिया मैंने, और इस तरीके से देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। अब इस पर बर्तन रखने में भी बहुत सुविधा होगी मुझे।
और इधर किचन ना, किचन बहुत पुराना है मेरा, मतलब घर बहुत पुराना है ना हम लोग का, तो ये देख सकते हैं कि ये छूटता नहीं रहता है पानी का दाग। तो आज ये बोल रही थी बेटी हार्डवेयर के दुकान से एक मैंने मंगाया था रॉफ करके, तो बोली कि मैं उससे क्लीन करके देखती हूँ। मैं बोल भी रही हूँ कि वो रिएक्शन करेगा क्योंकि बेसिन जो है वो स्टेनलेस स्टील का है, तो बोल रही है माँ बात ही नहीं मान रही है, बोल रही है मैं करूँगी, तो मैं भी बोल रही ठीक है करो। मैं मेरे भी पास बहुत सारा काम है तो उतना मैं क्यों उसको डांटूँ, <laughs> तो अपना किए जा रही है। तो वो साफ़ कर रही है उधर, और इधर लगातार मेरा डाइनिंग हॉल में जाना, कंटेनर्स को मैं फिर दूसरे रूम में रख रही हूँ, और इधर सौम्या पूरा साफ़ कर रही है बड़ी वाली बेटी। देखिए इस तरीके से यहाँ ना बहुत गंदा है, कितना भी हार्पिक यूज करो, कुछ भी यूज करो, ये साफ़ ही नहीं होता। कई बार मैंने बेकिंग सोडा से किया है, सिरका से किया है, और थोड़ा सा गर्म पानी से भी किया है, पता नहीं क्या बात है, साफ़ नहीं होता। कुछ लोगों ने मुझे कहा एसिड से यूज करने के लिए, तो मैं बोली कि ये तो भाई मुझसे नहीं हो सकता, ये किसी से मैं बोल के ही करवाऊँगी। और इधर ये आटा का और चावल का कंटेनर है, तो इसको भी लगे हाथों साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि बीच-बीच में ना ये सारे धुलते ही रहते हैं, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और तो सूप तो मेरा रखने का आदत है, जान रहे हैं, सूप मुझे सूप में काम करना बहुत पसंद होता है, इजी भी होता है। और इस तरीके से कंटेनर्स में जो सामान अभी लग रहा है या फिर जो भी यूटेंसिल्स है, कंटेनर्स है, जो मुझे लग रहा है कि मैं अभी नहीं उसको धुल पाऊँगी, तो मैं उसे रख दे रही हूँ भाई। और ये केला था ना, तो ये माँ गाँव कल गई हैं, मेरे छोटे वाले ससुर डॉक्टर हैं, तो वो अभी गाँव आए हुए हैं, उनकी वाइफ भी वहाँ पर छठ करेंगी, तो वो लोग वहीं पर, माँ वहाँ पर चली गई हैं पहले। तो इस तरीके से वो ना केला दे करके गए, वो केला ना कच्चा ही था, तो मैं उसी को देख रही हूँ, थोड़ा पक गया, पक सा गया है, तो उसको रख दिया। अभी तो खाएंगे नहीं, बिल्कुल सर्दी सा है, देखते हैं उसको पूजा में यूज करेंगे। और इस तरीके से अब मैं आ गई यहाँ पर, ये मेरा बड़ा वाला है बॉक्स है, तो इसको मैं नहीं निकालती रूम से, क्योंकि ये ना बहुत यूजफुल है, जाड़े के कपड़ों के लिए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि दीवान में ना मुझे बहुत अनकंफर्टेबल, मतलब नहीं, हम मुझसे नहीं हो पाता। और इसमें बहुत सुविधा होती है, झटाझट निकाल लो, धूप में सुखा लो, अपना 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 काम करने का तरीका है, सामान रखने का तरीका है, मुझे इसमें बहुत सुविधा होती है। और अब इस पर जितना मैंने रखा है, ये अचार का बोयाम है, तो इसको भी साफ़ कर लेते हैं, फिर इसको देखेंगे कि किसी छोटे से कंटेनर में निकालना भी है, वो भी काम मेरा बाकी ही है। तो स्कूल की वजह से आप देख सकते हैं कि कितना काम मेरा पेंडिंग रहता है। ये बात नहीं कि दिवाली की साफ़ सफाई कुछ तो मैं करती चली जाती हूँ, लेकिन बहुत सारे ऐसे काम होते हैं ना जो मेरा नहीं हो पाता चाह कर भी, क्योंकि मेरा टाइमिंग भी ऐसा है, नौ बजे से लेके सीधे मैं घर जब पहुँचती हूँ तो चार बज जाता है। उसके बाद तो मेरा दिमाग ही वर्क नहीं करता, मैं बहुत थक जाती हूँ। फिर हस्बैंड का कोचिंग चलते रहता है तो वहाँ भी कुछ उनको भी हेल्प कर देती हूँ। और इस तरीके से फिर रात का खाना पीना तो आप समझ सकते हैं कि फिर टाइम का, और स्कूल में भी फ़ंक्शंस होते रहते हैं। ये देखिए रॉफ है, इसी से बेटी बेसिन साफ़ कर रही है। तो इस तरीके से ना बहुत व्यस्त लाइफ है मेरा, बहुत ही व्यस्त, उतना तो मैं बता भी नहीं सकती, लेकिन उसी में जो कुछ भी है, मैं ये बेटी जो थी ना मेरी, मैं कई बार बोल रही थी कि मेरा तुम यूट्यूब का एक चैनल खोल दो, तो बोल रही थी नहीं मम्मी नहीं। तो मैंने कहा कि नहीं मुझे बहुत मन है, जो भी मुझे मतलब मेरा जो भी एक्सपीरियंस है या जो मेरा काम करने का तरीका है मैं वो शेयर करना चाहती हूँ। तो बहुत कहने पर उसने ये खोला था। इससे पहले मेरा एक चैनल और था विनीता लाल वाला, तो उस पर मैं ड्राइंग या का देती हूँ वीडियो या फिर पढ़ाने का देती हूँ, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, उसमें जो उस चैनल को भी देख सकते हैं, उस पर भी बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोज़ हैं मेरे। और इधर देखिए कृष्णा इधर साफ़ सफाई कर रहा है और वो बेसिन में ही लगी हुई है, और ये नया स्कॉच ब्राइट उसने मांगा है, तो मैं ही मैंने ही बोला कि इसे देखो रगड़ के, क्योंकि वो उसी पे लग गई है कि नहीं आज तो मुझे उसी को साफ़ करना है।
ये पीहू भी पूरा राफ कर कर
तो मैं बोल रही हूँ ठीक है चलो अच्छा करो। और इधर लगातार कृष्णा, सौम्या, मैं और छोटी वाली बेटी बीच बीच में आकर के सभी एक दूसरे को हेल्प कर रहे हैं। देखते हैं रात का कितना आठ बजता है कि नौ बजता है, कुछ समझ नहीं आ रहा है। और बहुत ज़्यादा थकान है। मेन है कि खांसी जो हो गया ना, फीवर हो गया, उससे बहुत ज़्यादा थकान है। और ये छोटे मोटे सामान है, कितना भी कुछ कर दो ना, वो जगह पे तो नहीं रहने वाले। क्योंकि कभी कुछ ट्यूशन के बच्चे, कभी सौम्या, कभी पीहू, कभी मेरे हस्बैंड भी पेपर पढ़ के यहीं रख देंगे। बस इस तरीके से पूरा हौच पौच की स्थिति मेरी बनी ही रहती है। तो इस तरीके से सारा सामान मैं रख ले रही हूँ एक दूसरे रूम में, जिसमें कि जो माँ का रूम है ना, उसमें अभी रखेंगे। और फिर उसको भी, क्योंकि वो झा झाड़ लिया है हम लोगों ने, बेडरूम भी मेरा हो चुका है, केवल यही रसोई घर बाकी था तो इसको भी निपटा ही रही हूँ। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि पूरा बक्सा पर का छोटा मोटा जितना सामान था सभी को उठा उठा के रख ले रहे हैं, जो समझ में आ रहा है वही कर रहे हैं। और इस तरीके से इस पर जो है मेरा सर्फ का वो सर्फ मांग रहा है कृष्णा कि मैम सर्फ दीजिए, सर्फ दीजिए, और सारा सर्फ ख़त्म हो गया था तो डाले ही नहीं थे, तो इस तरीके से कंटेनर में डाल देते हैं, उस लोगों को दे देते हैं। और देखिए थोड़ा सा बेस पर गिर गया, तो जल्दबाजी में कुछ ना कुछ नुकसान भी होता ही रहता है, कोई बात नहीं। चलिए इस थोड़े से इसमें भी डाल देते हैं और इसको लगा लेते हैं, रख देते हैं। और इस तरीके से फटाफट फटाफट काम करेंगे और सोचेंगे कि जल्दी हो जाए, नहीं भी हो तो भी सोचेंगे कि जल्दी हो जाए, क्योंकि बहुत काम बाकी है मेरा। और ये देखिए बॉक्स को अच्छे से साफ़ कर लेते हैं, लगे हाथों उसी कपड़े से मैं इसको भी साफ़ कर लेती हूँ। और एक रे-, रेड कलर का मेरा बकेट है ना, उसी में मैं पानी और सर्फ डाल दी हूँ। लगातार कपड़े को उसी में धोना है, पानी को भी निकालते रहना है। और साथ में इसी कपड़े से स्विच बोर्ड भी साफ़ कर लिया, बॉक्स साफ़ कर लिया और फटाफट साफ़ करते चले जाना है। देखना नहीं है कि कितना अच्छा और कितना बुरा। <laughs> कितना अच्छे से साफ़ किया, कितना कम साफ़ किया, वो सब नहीं देखना, बस हो जाना चाहिए, क्योंकि स्कूल भी मेरी खुल जाएगी एक ही तारीख को और इसी में मुझे जारे के सारे कपड़े भी निकालने हैं, धूप लगाने हैं और भी बहुत सारा काम है जो मेरा नहीं हो पाया, क्योंकि मेरे बीच में स्कूल का फंक्शन था, दिवाली का बच्चों का, मोतिहारी जाना था, बहुत सारा, बहुत सारी चीज़ें हैं, कॉपी चेक करना था, रिज़ल्ट बनाना था, कहाँ से हो पाएगा? <laughs> लेकिन फिर भी चलिए जो हो रहा है। और इधर देख रहे हैं पलंग पे जितना भी मेरा सामान था ना, उसको निकाल के फिर मैंने इस बड़े बॉक्स पे रख दिया है और इस तरीके से मनी प्लांट को वहीं पे रख दिया है। अब रह गया ये आलू प्याज वाला, तो दो पॉलीथीन में आलू है तो फटाफट उसको निकाल के सब्जी स्टैंड पे रख देते हैं। ये सब्जी स्टैंड मैंने कुछ ही दिनों पहले साफ़ कर लिया था, बस मैं पेपर को हल्का झाड़ दूँगी और उसी पे आलू रख दूँगी पूरा, और प्याज को एक जगह कर देना है और आलू को एक जगह कर देना है। तो इस तरीके से इसको भी कर लिया मैंने। और यहाँ लहसुन को ले आई हूँ, थोड़ा सा धूप लगा दिया था। पहले तो सोचा किसी डलिए में झटक के इसका काम कर लेते हैं, बट नहीं हो पाया, तो अभी सूप में ले आई हूँ। सूप में मैंने इसको झटक दिया, झटक के हल्का हल्का छिलका इसका निकाल दिया है मैंने, और इसको भी इसी कंटेनर में, इस रैक में डाल देंगे। सॉरी, कंटेनर मुँह से निकल गया, इसी रैक में डाल देना है। और ये चलो जी, ये भी काम पूरा कंप्लीट मेरा हो गया। इसको ला के रख देना है एक साइड में, क्योंकि जब तक साइड नहीं लगाओ ना, समझ में नहीं आने वाला है कि कौन काम हो रहा है कौन काम नहीं। अब लगे हाथों फैन का स्विच बंद करो, झाड़ू लगाओ फटाफट, क्योंकि पूरा जो भी गंदा है इसको क्या करना है, निकाल के हटा लेना है। और काम बिल्कुल नहीं फैलाना, टाइम नहीं भाई, तो जल्दी जल्दी लगाओ झाड़ू, जो भी गंदगी है डालो डस्टबिन में, डस्टबिन भी आज ही जल्दी जल्दी फेंक देना है। और टाइम मैं बीच में आप लोगों को नहीं दिखा पा रही हूँ, अभी साढ़े बारह हो रहा है। तो इस तरीके से चलिए अब बारी आ गई मीट केस की। चलो जी बैठ जाते हैं, और कुछ मुझे याद भी नहीं क्या मैंने इसमें रखा क्या नहीं, बहुत बातें भूल जाते हैं स्कूल के कारण। तो इस तरीके से सारा ये देखिए, एक पॉलीथीन ये दिख रहा है ना, इसमें जितना पॉलीथीन होता है ना राशन का मैं इसी में डाल देती हूँ। अब पूरे इसमें जितने भी सामान है निकाल दूंगी। और ये जो वाइट वाइट लगा हुआ है ना मीट केस में, ये सारा लक्ष्मण रेखा है। तो लक्ष्मण रेखा लगा देने से गर्मी में क्या होता है ना, चींटियाँ लगती हैं और ना कॉकरोच का डर रहता है। तो मैं इसको कर ही देती हूँ, क्योंकि भाई मेरे पास टाइम नहीं, मेरे पास बिल्कुल ही टाइम नहीं, जो टाइम रहता है मैं उसी में मेंटेन करती हूँ। और किसी मतलब बहुत ज़्यादा हेल्प मुझे नहीं मिलता, जो मिलता है कभी-कभी ओकेज़नली ही मुझे हेल्प मिलता है। तो क्यों ना मैं ऐसा करके चलूँ जो मुझे सुविधा हो। तो देख रहे हैं ना आप मीट केस के अंदर ये पूरा लक्ष्मण रेखा है, उसी के ऊपर से मैं पेपर बिछा देती हूँ।
और इस तरीके से कुछ भी नहीं लगता। और ये ऊपर वाला जो मीट केस का पार्ट है ना, इसमें मैं दूध दही रखती हूँ। तो उसके बाद दूध को खौलाने के बाद तुरंत रख देती हूँ, क्योंकि बिल्ली ना बहुत तंग करती है। मेरा तो नीचे का सारा रूम है तो बिल्ली का आना जाना लगा ही रहता है। तो मीट केस के कारण मुझे बहुत सुविधा होती है।
हंसो तो जरा कृष्णा।
और इधर कृष्णा है ना, इस पूरे टाइल्स को साफ़ करेगा।
हंसेगा नहीं कहेगा नहीं।
तो उसको मैंने कह दिया है जहाँ जहाँ गंदा है रगड़ दे। कभी मैं करती हूँ, कभी सोमी और कभी कृष्णा। तो कृष्णा बहुत अच्छा है, ये मैं ट्यूशन का ही मेरा बच्चा है, लेकिन और बहुत हेल्पफुल है, हर चीज़ में अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो ये आकर ना मेरी मदद कर देता है और मैं भी इसके, इसकी बहुत ज़्यादा हेल्प करती हूँ। बहुत ही अच्छा स्टूडेंट है मेरा ये। तो इसी काम की जब ज़रूरत होती है तो बोलता है कि मैम मैं ही करूँगा तो मैं इसी को बुला लेती हूँ और इस तरीके से कृष्णा पूरा साफ़ कर देगा तो मेरी मदद हो जाएगी। तो इस तरीके से सोमी और कृष्णा की हेल्प से ही मेरी दिवाली की साफ़ सफाई हो रही है और हस्बैंड पूरा बाहर का मार्केटिंग का काम कर रहे हैं। तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाता है मुझे परिवार से। और कोचिंग में तो पूरा हस्बैंड का पूरा अच्छा टाइम चला जाता है, फिर भी जितना होता है तो वो भी मेरी बहुत मदद करते हैं। तो इस तरीके से मेरा छोटा सा परिवार है, बट मैं अपने परिवार से बहुत खुश हूँ क्योंकि सभी हेल्पफुल है और जितना भगवान ने मुझे दिया है मैं उसमें बहुत खुश हूँ। तो इस तरीके से कृष्णा साफ़ कर लेगा तो पूरा किचन जब फुल्ली मेरा पूरा अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाएगा तो उसका भी मैं वीडियो देखूँगी, अपलोड करूँगी। मैं वादा तो नहीं कर सकती, लेकिन हाँ कोशिश रहेगी मेरी कि मैं अपलोड करूँ। और ये देख लीजिए पूरा डाइनिंग हॉल का नज़ारा दिख रहा है ना। <laughs> गजब, मतलब स्पीडली काम हो रहा है मेरा। और ये जितना भी मीट के से सामान निकाला ना, तो अब मुझे कुछ मिल ही नहीं रहा है, कोई टब मिल ही नहीं रहा है कि मैं किसमें क्या रखूँ। तो मैं क्या करूँगी, इसी थैले में जितना भी मैंने छोटा मोटा कंटेनर्स निकाला है ना, सबको इसमें मैंने डाल दिया और बेटी को बोल दी हूँ कि रख देने के लिए। वो बड़ी बेटी थी, ये छोटी बेटी, और जो भी पेपर मैंने मीट के से निकाला है उन सबको हटा लेना है, हटा के डस्टबिन में रखते चलो भाई, नहीं तो काम पसर जाएगा तो फिर तो बहुत दिक्कत होगा। और इस तरीके से अब मीट केस के साफ़ करने की आ गई बारी। तो एक टूथब्रश मैंने मांगा है पीहू से, पीहू ने दे दिया और ये जाला लग गया है अंदर में, तो, तो इसे टूथब्रश से साफ़ करने से साफ़ हो जाता है। तो देखिए इसी तरीके से टूथब्रश से, पुराने टूथब्रश से मैं सारा झोल झक्कर जो इसमें पड़ा होगा ना, मैं निकाल लूँगी।
तो इस तरीके से मतलब माइंड मेकअप रहता है मेरा कि मुझे कैसे करना है। और ये लगे हाथों ये कॉटन वाला दुपट्टा का ही कपड़ा है, बहुत पुराना, इतना पतला और साफ़ है ना, इससे एकदम मतलब पतला के कारण इससे बहुत अच्छा मुझे होता है। माइक्रोफाइबर क्लॉथ भी रखती हूँ बट इससे बहुत मुझे अच्छा रहता है पतला के कारण। तो इस तरीके से विम बार से पूरा इसको क्या करना है, पहले तो इस कपड़े से पोंछ देना है, फिर विम बार से पूरा इसको रगड़ देना है। और ये देखिए छूटेगा नहीं, सभी को क्या करना है, पहले एक बार कपड़े से पोंछ देना है, नहीं होगा तो ये देखो विम बार लाया मैंने, स्कॉच ब्राइट लाया, हल्के हल्के हाथों से इसे लगाया है मैंने। देखिए अब ये पूरा का पूरा क्लीन हो जाएगा खूब बढ़िया से। लगे हाथों इस कपड़े से बढ़िया से पोंछते चलो भाई, टाइम नहीं है, फटाफट करो, दिवाली कल है, जल्दी जल्दी साफ़ करो। और मेरे साथ आप लोग भी साफ़ करो, नहीं होता है तो मेरी मदद करने के लिए भी चले आओ, क्योंकि मुझे तो भाई सबकी मदद की ज़रूरत है। मेरे सारे फ्रेंड्स बहुत अच्छे हैं, मुझे प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, तो आइए आप लोग मेरी मदद कीजिए भाई। <laughs> हाँ, तो इस तरीके से विम बार से देखो, ये इसका ऊपर वाला पार्ट है ना, बड़ा गंदा होता है ये, तो इसको फटाफट क्या कर लेना है, साफ़ कर लेना है। साथ में उधर से सौम्या कुछ कुछ मांग रही है, मैं बोल रही हूँ मैं अभी नहीं कर पाऊँगी, मुझे पहले इस मीट केस को साफ़ करने दो, क्योंकि इसमें नाइन्टी परसेंट कंटेनर्स जो यूज़ करने वाले नहीं होंगे वो इसमें आ जाएँगे। और इधर से मैं रिकॉर्डिंग की आवाज़ डाल रही हूँ और इधर पटाखा भी छूट रहा है भाई, उसकी भी आवाज़ सुन लो आप लोग। हैप्पी दिवाली सबको, कई बार आप लोगों को, क्योंकि दिवाली जो है बहुत पर्व जो होता है ना, वो ये सिखाता है ना कि ज़िंदगी में उल्लास है, उमंग है। साफ़ सफाई करते रहो, खाना पीना बनाते रहो, परिवार के साथ एंजॉय करो, सबको अच्छे से खाना खिलाओ और बैठ करके चुटकुले, कहानी, संगीत, सभी चीज़ों का मज़ा लो। तो इस तरीके से देख रहे हैं ना, फटाफट कपड़ा लो, बाल्टी में धो उसको, कपड़े को लो लो साफ़ करो, करते चलो करते चलो। और ये किचन में देखो लगातार रगड़ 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 के किचन को साफ़ किया जा रहा है। और इधर मैं मीट केस पर लग गई हूँ, इधर लक्ष्मण रे, रेखा लाया, उसको सारे को मैंने क्या किया, खींच डाला। अब पेपर बिछा देना है, कुछ भी मैंने इंतज़ाम नहीं किया है, सिंपल पेपर जो न्यूज़पेपर होता है वही बिछा डाला है मैंने। और इस तरीके से पूरे न्यूज़पेपर को बिछा देना है, लक्ष्मण रेखा खींचते चले जाना है। कुछ कुछ चीज़ों की ज़रूरत है तो पीहू से मांग लेना है और फटाफट फटाफट करते चले जाना है। तो चलिए ये भी काम मेरा कंप्लीट है लगभग।
और इधर क्या हुआ ना कि राजश्री तो स्वामी को बोलती हूँ मैं राजश्री तो वो पेपर बिछा रही है और इधर कृष्णा वो बर्तन धोने वाला स्टैंड नहीं धोया था तो वो धो रहा है और मीट केस लगभग मेरा फाइनल हो गया और अब इसको क्या करना है, लगा देना है और इसको भी थोड़ा सा अभी साइड कर देना है। चलो जी मीट के साइड हो जाओ, क्योंकि तो इस तरीके से वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर कोई भूल चूक हो गई हो तो प्लीज़ माफ़ भी करें, ठीक है। Once again happy Diwali to all of you. और ये मेरा एक छोटा सा प्यारा सा गार्डन गुलाब है, आप लोगों को बुला रहा है, आप लोगों को विश भी कर रहा है, happy Diwali, happy Diwali, happy Diwali. Enjoy with your family and children and brings happiness to your home. So bye bye everybody, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई नई बातों के साथ, उल्लास के साथ, उमंग के साथ, चांद सितारों के साथ, अच्छे अच्छे फूलों के साथ, कलरफुल फ्लावर्स के साथ। Okay, bye bye and thanks for watching.